जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों, महाराणा सांगा का जीवन बहुत ही संघर्षपूर्ण रहा है। उन्होंने इस देश के लिए अपने जीवन का बलिदान किया है। पिछले वीडियो में हमने 1518 में जो खातौली का युद्ध हुआ था, उसके बारे में जाना था, महाराणा सांगा के त्याग के बारे में जाना था। उसके बाद में अगले ही वर्ष 1519 ईस्वी में बांडी का युद्ध, बांडी धौलपुर में पड़ता है, ये 1519 ईस्वी में हुआ। इब्राहिम लोदी खातौली के युद्ध की हार को बर्दाश्त नहीं कर सका। तब उसने अपने मुख्य सेनापति मियाँ हुसैन के नेतृत्व में मियाँ खान खाना, फरमूली, हाजी खां, दौलत खां, यूसुफ खां आदि के नेतृत्व में महाराणा सांगा के विरुद्ध सेना को भेजा। लेकिन इस युद्ध में भी महाराणा सांगा की ही विजय हुई। राजपूतों ने सुल्तान की भागती हुई सेना का बयाना तक पीछा किया। इसके बाद में मालवा के कुछ क्षेत्र पर महाराणा सांगा ने अधिकार कर लिया। इसमें चंदेरी पर भी महाराणा सांगा का अधिकार हो गया। इसी चंदेरी को बाद में महाराणा सांगा ने मेदिनी राय को सौंप दिया था। महाराणा सांगा का मालवा के साथ में संघर्ष किन कारणों और किन परिस्थितियों में हुआ? मालवा के शासक महमूद खिलजी द्वितीय, जबकि वास्तव में सत्ता मुसलमान उमराव गुट के हाथ में थी, जो खिलजी को महत्व ही नहीं देते थे। इस कारण खिलजी के मन में डर लगने लगा तो वह वहाँ से मांडू भाग आया, क्योंकि उसे लगा कि वहाँ पर उसकी जान को खतरा हो सकता है, इसलिए वह मांडू भाग गया। मुहाफिज खां की अध्यक्षता में सभी ने मिलकर महमूद खिलजी के भाई साहिबजादा साहिब खां को मालवा का सुल्तान बना दिया। महमूद खिलजी के जाने के बाद में मालवा के राजपूत मेदिनी राय ने महमूद खिलजी की सहायता भी की और वह सुल्तान का मुख्य सेनापति हो गया। मेदिनी राय महमूद खिलजी के मुख्य सेनापति बन गए। जब महमूद खिलजी राजधानी की ओर चला, तब साहिबजादा साहिब खां की सेना ने खिलजी का सामना किया।
मेदिनी राय की सहायता से महमूद खिलजी ने युद्ध में विजय प्राप्त की, क्योंकि उस समय में मेदिनी राय एक क्षत्रिय कुल के महान योद्धा थे और महमूद खिलजी को मालवा वापस मिल गया। खिलजी ने मेदिनी राय को मालवा का प्रधानमंत्री बना दिया। मेदिनी राय की प्रतिष्ठा दिन प्रतिदिन बढ़ने लगी। इस कारण दरबार में अन्य लोग मेदिनी राय से जलने लगे। वे मेदिनी राय के विरुद्ध दिल्ली के सुल्तान सिकंदर लोदी व गुजरात के मुजफ्फर खां द्वितीय से सहायता मांग ली। ये कहकर कि मालवा में हिंदुओं का राज्य है, खिलजी तो नाम मात्र का शासक है, जबकि वास्तविक शासन तो मेदिनी राय का ही चलता है। चंदेरी के अधिपति बोजत खां ने विद्रोह किया और सुल्तान महमूद खिलजी के भाई साहिबजादा खां को विद्रोह का नेता बनाने के लिए चंदेरी बुला लिया। चंदेरी पहुँचने पर बोजत खां और मालवे का एक दूसरा बागी मसूर खां साहब खां से मिला और सुल्तान महमूद के नाम से मालवे का बादशाह बना बोझ खां उसका वजीर बना। इधर सुल्तान सिकंदर लोदी ने भी इमादुल मुल्क व सईद खां की अध्यक्षता में बारह हजार सैनिक मालवा दिलाने के लिए साहिब खां की सहायता के लिए भेजे। गुजरात का सुल्तान मुजफ्फर भी विद्रोही की सहायता के लिए रवाना हो गया। मेदिनी राय ने सब विद्रोहियों को हराकर विजय हासिल की। इस प्रकार मेदिनी राय बहुत ही पराक्रमी और बुद्धिमान योद्धा थे। दिल्ली व गुजरात के सुल्तानों की सेनाओं को हराने के बाद मेदिनी राय ने भिलसे का शासक सिकंदर खां, जो विद्रोह में शामिल था, इसके विरुद्ध मलिक लाडू को भेजा। स्वयं सुल्तान महमूद के साथ गुजरात सेना का सामना करने के लिए पहुँचा। मुजफ्फर शाह पर आक्रमण किया। मुजफ्फर शाह अहमदाबाद भाग गया। गुजरात को हराकर मेदिनी राय चंदेरी की ओर चले। यहाँ भी विद्रोह को दबाया। सिकंदर लोदी ने अपनी सेना को वापस दिल्ली बुला लिया, क्योंकि उसे लगा कि अब मेदिनी राय के सामने टिक नहीं पाएँगे। मुहाफिज खां व ख्वाजा जहां की अध्यक्षता में शहजादे साहिब खां ने मांडू को घेर लिया। मेदिनी राय ने बड़ी सेना को मांडू भेजा और नालछा के पास युद्ध हुआ, जिसमें मुहाफिज खां मारा गया। विद्रोही पूर्ण रूप से हार गए। साहिब खां ने संधि कर ली। इस प्रकार मेदिनी राय ने महमूद खिलजी के शत्रुओं को पूरी तरह से परास्त कर दिया। हारे हुए सभी योद्धाओं ने महमूद खिलजी के मन में मेदिनी राय के विरुद्ध द्वेष भावना धीरे धीरे बढ़ने लगी, क्योंकि वे हारने के बाद में वापस महमूद खिलजी के पास आ गए। फिर उनके पास और कोई उपाय तो बचा नहीं था कि वे लड़कर जीते मेदिनी राय से। तो उन्होंने खिलजी के मन में मेदिनी राय के प्रति द्वेष भावना बढ़ने लगे और खिलजी को मेदिनी राय को मारने के लिए तैयार कर लिया। ये इति, वर्तमान इतिहास में भी ऐसा बार बार हुआ है कि जिन लोगों को क्षत्रियों ने बनाया, उन्होंने ही उनके साथ में धोखा किया। सुल्तान ने मेदिनी राय को मारना चाहा, उन्होंने षड्यंत्र कर लिया, लेकिन फिर भी घायल होकर मेदिनी राय शिविर में आ गए। इसके बाद मेदिनी राय मांडू में अपनी सेना को छोड़ महाराणा संग्राम सिंह जी के पास सहायता के लिए चित्तौड़ आए। यहाँ पर भी महाराणा संग्राम सिंह जी ने मेदिनी राय जी की सहायता की। महाराणा मेदिनी राय की सहायता करने के लिए तैयार हो गए। महाराणा ने गागरोन चंदेरी के परगने मेदिनी राय को दिए कि आप इनका शासन करो और आपका बदला भी लिया जाएगा। मेदिनी राय का बेटा भीमराज गागरोन रहने लगा। महमूद खिलजी ने 1519 ईस्वी में सेना लेकर गागनोर गागरोन की ओर रवाना हुआ। गागरोन की जागीर सांगा ने मेदिनी राय को दी थी। इस कारण महाराणा सांगा महमूद खिलजी को दंड देने के लिए चित्तौड़ से मेड़ता के राव बीरमदेव की अध्यक्षता में स्वयं महाराणा आगे बढ़े। महमूद खिलजी के पास आसम खां के नेतृत्व में गुजरात की सेना थी। महमूद खिलजी में और महाराणा सांगा में युद्ध हुआ और महाराणा सांगा विजयी बने। खिलजी के हारने के बाद में उसके साथ आया आसफ खां युद्ध से भाग गया। आसफ खां का बेटा मारा गया। महमूद खिलजी को कैद कर लिया गया, उसे चित्तौड़ ले आए। इतिहास में ये युद्ध गागरोन के युद्ध के नाम से प्रसिद्ध है, जो 1519 ईस्वी में हुआ था। महमूद खिलजी तीन माह तक कैद में रहा। उसके बाद में खिलजी का स्वास्थ्य ठीक हो गया। तब महाराणा संग्राम सिंह जी ने उस पर दया करके उसको छोड़ दिया। इस प्रकार के महान, दयावान और महापराक्रमी योद्धा थे महाराणा सांगा, जिन्होंने अपने शत्रु को भी पूरे मान सम्मान के साथ में कैद में रखा, क्योंकि शत्रु होने के साथ साथ वो भी एक राजा था। इसलिए महाराणा सांगा ने कभी महमूद खिलजी का अपमान नहीं किया। वह युद्ध में पराजित हुआ, इसलिए उसे दंड स्वरूप कैद में रखा। लेकिन जब खिलजी ने क्षमा याचना की, तब खिलजी को तीन माह बाद में वापस छोड़ दिया गया। ऐसे इन महापराक्रमी योद्धाओं को बार बार प्रणाम है। ऐसे महान योद्धाओं को हम जितना याद करें उतना ही कम है। हमें किसी भी परीक्षा में सेलेक्ट होने के लिए भारतीय इतिहास को तो पढ़ना ही पड़ेगा। भारतीय इतिहास को अच्छी तरह से आत्मसात करें तो हमारी सफलता का प्रतिशत बढ़ जाता है। आइए हम सब मिलकर इन महान योद्धाओं को एक यादगार प्रणाम दें। जय श्री राम।